dictation शुरू होगी पाँच सेकंड बाद। सात व्यसनों में दूसरे नंबर का व्यसन है मांसाहार विराम। यह जहाँ नैतिकता एवं आध्यात्मिकता का पतन करता है, वहीं मानव के अंदर निर्दयता को पनपाकर उसे पशु से भी निम्न श्रेणी में पहुँचा देता है विराम। मांसाहार से मस्तिष्क की सहनशीलता नष्ट होकर वासना व उत्तेजना वाली प्रवृत्ति बढ़ती है विराम। जब किसी बालक को शुरू से ही मांसाहार कराया जाता है, तब वह अपने स्वार्थ के लिए दूसरे जीवों को मारने, कष्ट देने में कभी गलती का एहसास ही नहीं करता है, जबकि मानव को स्वभावतः अहिंसक प्राणी माना गया है विराम पैरा। यूँ तो प्राचीन काल से ही शाकाहारी और मांसाहारी दोनों प्रकार के मनुष्य इस धरती पर हुए हैं, किंतु वर्तमान में मांसाहार का जो खुला और विभत्स रूप हमारे देश में पनप रहा है, इसे कलयुग का अभिशाप ही कहना होगा विराम। भारतीय संस्कृति खोखली होकर अपने भाग्य पर आँसू बहाने को मजबूर हो गई है विराम। जहाँ रक्षक ही भक्षक बना हुआ है, अर्थात सरकार स्वयं पशुओं का मांस निर्यात कर पाश्चात्य देशों की श्रेणी में अपना नाम दर्ज करा रही है, तब मानवता भला किसके दरवाजे भीख मांगने जाएगी प्रश्नवाचक। वह कराह कराह कर एक दिन पंगु हो जाएगी और मानव की शक्ल के पशु देश का राज्य संचालित कर अपनी स्वार्थ पूर्ति करके धरती पर ही नरकों का दृश्य स्थापित कर देंगे विराम पैरा। वर्तमान में मांसाहार आधुनिक फैशन का एक अंग सा बन गया है विराम। अतः मांसाहारियों को दूसरों के सुख दुख का कोई अनुभव ही नहीं होता है विराम। प्रकृति ने हमें इतनी सारी सब्जियां, अनाज, फल, मेवे प्रदान किए हैं कि मांसाहार के लिए कोई गुंजाइश ही नहीं रह जाती है। फिर भी न जाने क्यों मानव मांसाहार की ओर बढ़ रहा है प्रश्नवाचक।
मांसाहार के त्यागने में केवल मन के दृढ़ निश्चय की आवश्यकता है विराम। इसको छोड़ने में कोई भी असुविधा नहीं होती है विराम। प्रत्युत छोड़ने वालों को मानसिक शांति का ही अनुभव होता है विराम। नित्य प्रति मांसाहार करने वालों ने भी एक क्षण के सत्संग से जीवन भर के लिए मांसाहार का त्याग किया है विराम। इसके जीवंत उदाहरण प्रत्यक्ष में देखे जाते हैं विराम। परम पूज्य गणनी प्रमुख आयिका शिरोमणि श्री ज्ञानमती माताजी अप्रैल उन्नीस सौ पचानवे में अयोध्या से हस्तिनापुर की ओर विहार कर रही थीं। उस मध्य सैकड़ों भव्य प्राणियों ने आजीवन मांसाहार का त्याग किया विराम पैरा। भारत की इस शस्य श्यामला भूमि के इतिहास को पढ़कर हृदय प्रसन्नता से फूला नहीं समाता, परंतु जब इस देश की वर्तमान दुर्दशा को देखते हैं तो दिल पीड़ा से व्यथित हो उठता है विराम पैरा। राम, कृष्ण, महावीर, कबीर और गौतम के इस देश में सूर्य की प्रथम किरण उगते ही 25 लाख मुर्गों को, 5 लाख बकरों को और 25 गोवंश को मौत के घाट उतार दिया जाता है विराम। बम्बई, दिल्ली, हैदराबाद, कलकत्ता तथा मद्रास में बड़े बड़े यांत्रिक कत्ल खाने प्रतिदिन हजारों मूक प्राणियों का खून कर रहे हैं विराम। बड़े आश्चर्य की बात है कि अहिंसा प्रधान हमारे देश में स्वतंत्रता के पश्चात हिंसा का तांडव नृत्य चरम सीमा तक पहुँच गया है विराम, जिसे आंकड़े बताते हैं कि अंग्रेजों के राज्य में यहाँ 300 कत्ल खाने थे, वर्तमान में 3600 बड़े एवं छत्तीस हजार छोटे बड़े कत्ल खाने दिन रात बेजुबान बेजुबान प्राणियों का खून बहा रहे हैं विराम।
विश्व में कुल 530 करोड़ लोग हैं, जिनमें से 80 प्रतिशत लोग मांसाहार करते हैं विराम। भारत जैसे अहिंसा प्रधान देश में पैंसठ प्रतिशत लोग मांसाहारी हैं विराम। इनमें से पाँच प्रतिशत लोग रोजाना मांसाहार करते हैं, पच्चीस प्रतिशत लोग सप्ताह में एक बार करते हैं, पच्चीस प्रतिशत महीने में एक बार करते हैं, दस प्रतिशत कभी-कभी होटल आदि में मांस खाते हैं विराम। महाराष्ट्र में पैंसठ प्रतिशत, तमिलनाडु में पिचासी प्रतिशत, उत्तर प्रदेश में पैंतीस प्रतिशत तथा बिहार में चालीस प्रतिशत लोग मांसाहार करते हैं विराम। जिस शरीर को हृष्ट पुष्ट करने के लिए व्यक्ति अनेक पशु प्राणियों की हिंसा से प्राप्त मांस को खाता है, वास्तव में वह शरीर सबसे बड़ा दगाबाज है विराम। यह हमारा साथ कब देगा इसका कोई पता नहीं विराम। सब कुछ सोचने के बाद निष्कर्ष यही निकलता है कि शाकाहार पौष्टिकता, बौद्धिकता एवं सभी दृष्टियों से लाभप्रद आहार है, अतः इसे ही अपनाना चाहिए विराम पैरा। कहा भी है, तुम्हें पालने में असमर्थ धरती माँ की धूल नहीं है विराम। अतः अन्न फल मेवे रहते मांस तुम्हें अनुकूल नहीं है विराम स्टॉप।